दोस्तों, ये स्टोरी है निशांत म्हात्रे और तौसीफ खान की, जो कि आईआईटी खड़गपुर और आईआईएम अहमदाबाद के बैचमेट्स थे। कॉलेज खत्म होने के बाद इन्होंने कुछ ऐसे स्टार्टअप ज्वाइन किए जो कि एग्रीकल्चर सेक्टर्स में वर्क कर रहे थे। इसके साथ ही इन्होंने कुछ वेंचर कैपिटलिस्ट को भी ज्वाइन किया जो कि Agritech Startups के साथ काम कर रहे थे। इनके साथ काम करते हुए इन्होंने रियलाइज किया कि इंडिया में प्रोडक्शन फार्मर्स काफ़ी कम कर पाते हैं। मतलब अगर हम इंडिया के अकॉर्डिंगली बात करें कि जितने और कंट्रीज हैं जिनका इतना ही लैंड है भारत के जैसा, उनका प्रोडक्शन भारत से कहीं ज़्यादा है। तो इसके पीछे का जब इन्होंने रीज़न जानने की कोशिश की तो इन्हें कुछ रीज़न समझ में आए कि भारत में फार्मर्स को टेक्नोलॉजी की बहुत कम नॉलेज है। भारत में फार्मर्स को क्रॉप में होने वाली बीमारियों की भी बहुत कम नॉलेज होती है। फार्मर्स को वेदर का फॉरकास्ट वगैरह नहीं पता होता है कि कब बारिश होने वाली है, कब कैसा मौसम होगा भारत में। सॉइल्स की फार्मर्स को नॉलेज नहीं है। तो यहाँ पे इन्होंने एनालाइज किया कि कुछ बेसिक नॉलेज की कमी की वजह से फार्मर्स बहुत ज़्यादा प्रोडक्शन नहीं कर पा रहे हैं और इन्हीं वजहों से फार्मर्स भारत के बहुत गरीब हैं। तो इन्होंने सोचा कि क्यों ना फार्मर्स को टेक्नोलॉजी से जोड़ दिया जाए जिससे फार्मर्स का यील्ड बढ़ जाए, फार्मर्स का प्रोडक्शन बढ़ जाए और फार्मर्स इकोनॉमिकली भी ग्रो हो जाएं। इसके बाद इन्होंने जॉब छोड़ दी और ये क्लोजली फार्मर्स के पास में ये वर्क करने लगे, फार्मर्स की प्रॉब्लम ये समझने लगे। अब इसी समय इनको एक और पार्टनर मिलते हैं हर्षित गुप्ता, जो कि इसी साल फोर्ब्स थर्टी अंडर थर्टी में भी फीचर हुए थे। अब स्टार्टिंग में ये फार्मर्स को एक फोन कॉल के थ्रू उनको बेसिक नॉलेज दिया करते थे, उनको टेक्नोलॉजी की नॉलेज दिया करते थे और कुछ इनके एक्सपर्ट की एक बेसिक इन्होंने टीम बना ली जो कि फार्मर्स को हेल्प करने लगे। बट काफ़ी एनालाइज करने के बाद इन्होंने कुछ प्रॉब्लम के सॉल्यूशंस फाइंड आउट किए। काफ़ी एनालिसिस के बाद इन्होंने तीन स्टेप बनाए जिससे ये फार्मर्स को पूरी तरह से हेल्प कर सकते थे। सबसे पहला इन्होंने ग्राम सलाह बनाया जहां पे फार्मर्स को फार्म मैनेजमेंट की ये टेक्निक सिखाया करते थे, जिसमें ये फार्मर्स को पर्सनलाइज एडवाइस दिया करते थे, उनके सीड से रिलेटेड, फर्टिलाइजर से रिलेटेड, न्यूट्रिशन के एडवाइसेस दिया करते थे। क्रॉप में कोई अगर डिजीज हो गया है तो उसका ये सॉल्यूशन दिया करते थे फार्मर्स को। इस तरह से ग्राम सलाह के थ्रू फार्मर्स को काफी ज्यादा एडवाइसेस अपने एक्सपर्ट डॉक्टर्स की टीम के साथ दिया कर रहे थे। दूसरा सॉल्यूशन इन्होंने अपने ऐप के थ्रू फार्मर्स को दिया ग्राम बाजार का। ग्राम बाजार के थ्रू फार्मर्स अपने सारे एग्रीकल्चर के इनपुट्स जिस भी ब्रांड के फार्मर्स को चाहिए वो एक ही जगह से इनके प्लेटफॉर्म पे से बाई कर सकते थे। फिर चाहे वो सीड हो गया, पेस्टिसाइड हो गया, क्रॉप के न्यूट्रिशंस हो गए, सप्लीमेंट्स हो गए या एग्रीकल्चर के हार्डवेयर प्रोडक्ट्स हो गए, ये सारे आइटम्स ये एक रीजनेबल रेट में फार्मर्स के घरों तक ये पहुंचाने लगे, ताकि फार्मर्स को जो भी चीज़ों की जरूरत हो उसको बाजार में घूमना ना पड़े, उसको सब कुछ एक ही जगह पे मिल जाए अच्छे एक रेट में। अब तीसरी जो फार्मर्स के लिए सबसे बड़ी दिक्कत हुआ करती थी कि एक बार प्रोडक्शन हो गया, एक बार फसल उग गई, उसके बाद फार्मर को मार्केट में जाके ये बेचना होता था, तो इनको अच्छे रेट नहीं मिला करते थे, जिसकी वजह से फार्मर्स का प्रॉफिट बहुत कम हो जाया करता था। तो इन्होंने अपने ही प्लेटफॉर्म पे यहाँ पे Gram Vyapaar का एक ऑप्शन दिया, जहां पे फार्मर्स व्यापारी, कमीशन एजेंट्स और प्रोसेसर से कनेक्ट हो सकते हैं। इनके प्लेटफॉर्म पे फार्मर्स एक ट्रस्टेड ट्रेडर से जाके इजीली कनेक्ट हो सकता है और अपना क्रॉप को बेच सकता है।
और साथ ही यहाँ पे व्यापारी भी अपनी रिक्वायरमेंट्स वगैरह इनके प्लेटफॉर्म पे ही मेंशन कर सकता है, जिससे कि वो फार्मर इनसे जाके डायरेक्टली कनेक्ट हो जाए व्यापारियों से। अब इससे प्रोसेस बड़ा सिंपल हो गया, ईजी हो गया, कन्वीनियंट हो गया। अब फार्मर को यहाँ पे मार्केट में नहीं जाना होता था, वो डायरेक्टली अपने इसी ऐप के थ्रू अपने सारे प्रोडक्ट बेच सकता था। यहाँ से मिडिल मैन को इन्होंने हटा दिया, अब जिससे कि फार्मर्स को काफी ज्यादा बेनिफिट होना शुरू हो गया। अब इसके बाद इन्होंने एक बहुत बड़ा फार्मर्स का एक नेटवर्क बनाया, सोशल नेटवर्क ऑनलाइन बनाया अपने प्लेटफॉर्म पे, जहां पे 5 लाख से ज़्यादा फार्मर्स आज की डेट में कनेक्टेड हैं और साथ में बहुत से एक्सपर्ट्स भी कनेक्टेड हैं। अब यहाँ पे फार्मर्स आपस में ही बात कर लेते हैं, नई नई टेक्नोलॉजीज जो भी आती हैं, कोई भी एक फार्मर अगर वो यूज़ कर रहा है तो वो बाकी फार्मर्स में भी कम्युनिकेट कर देता है। तो इस तरह से फार्मर्स आपस में ही बात करके अपनी बहुत सारे प्रॉब्लम्स को रिजॉल्व कर लेते हैं। वो डायरेक्टली किसी एक्सपर्ट से कनेक्ट होकर अपने किसी भी प्रॉब्लम को इसी प्लेटफॉर्म के थ्रू कनेक्ट होकर सॉल्व कर सकते हैं। इसके साथ ही इन्होंने अपनी ऐप को बहुत ही सिंपल रखा और रीजनल लैंग्वेजेस में रखा ताकि फार्मर अपने ही भाषा में इस ऐप से कनेक्ट होकर बात कर सके। और दूसरी चीज अगर हम बात करें, यहाँ पे इन्होंने मिस कॉल का एक ऑप्शन रखा, कॉल सेंटर इन्होंने अपना बनाया ताकि फार्मर इन्हें डायरेक्टली कॉल कर सके। इसके साथ ही इन्होंने ग्रामोदय भी बनाया ताकि फार्मर इनके जगह पे जाके इनसे बात कर सकता है। आज के डेट में इनसे करीब 8 लाख से ज्यादा फार्मर्स कनेक्टेड हैं। अगर हम इनके टोटल कॉन्सेप्ट की बात करें तो ये सेव मोर सेल बेटर के कॉन्सेप्ट पे काम किया करते हैं, मतलब कि कम कॉस्ट में अपना प्रोडक्शन करिए और मैक्सिमम उससे प्रॉफिट अर्न करिए। इसी से तो एक फार्मर समृद्ध होगा ना भारत में। अब इनके इस कंप्लीट प्रोसेस से फार्मर्स का इनपुट करीब 15% तक कम हो गया, मतलब फार्मर जितना रुपए लगा के अपने फार्मिंग करता था वो 15% रुपए उससे कम हो गए। इसके साथ ही 40% फार्मर्स का प्रोडक्शन बढ़ गया। अब ओवरऑल 50% फार्मर्स को ज्यादा प्रॉफिट बढ़ गया, तो इससे बहुत सारे फार्मर्स को बेनिफिट होने लगा। दोस्तों अगर हम इनके फंडिंग की बात करें तो इन्हें सियाना कैपिटल, इन्फोएज जैसी बड़ी बड़ी कंपनियों ने इनको फंडिंग किया है। करीब करीब इन्होंने 8 मिलियन डॉलर की फंडिंग उठाई है 2017 से अभी तक। अगर हम इनके फाइनेंशियल ईयर 2020 की बात करें तो इनका टोटल रेवेन्यू 19 करोड़ का था और फाइनेंशियल ईयर 21 की अगर हम बात करें तो इनका रेवेन्यू बढ़ के करीब 48 करोड़ हो गया, क्योंकि फार्मर्स को बहुत ज्यादा अपने प्रॉब्लम के सॉल्यूशन मिलने लगे। अब वो आपस में एक दूसरे में कम्युनिकेट करने लगे, जिससे कि इनका रेवेन्यू भी बढ़ गया, फार्मर्स का भी रेवेन्यू बढ़ा और साथ में इनका भी रेवेन्यू बढ़ता गया। अगर हम इनके इतने बड़े ग्रोथ की रीजन की बात करें तो ये फार्मर्स को बहुत अच्छे तरीके से समझते हैं। इन्हें पता है कि फार्मर्स अपनी जबान की बात करता है, फार्मर्स पेन पेपर पे कम काम करता है। फार्मर्स ने जो बोल दिया वो वो जरूर करेगा, क्योंकि फार्मर्स बड़े ही ईमानदार हुआ करते हैं। तो इसी तरह इन्होंने अपना ट्रस्ट किसानों के बीच में बहुत अच्छा मेंटेन रखा। इन्होंने अपने पूरे प्रोसेस में एकदम ट्रांसपेरेंसी रखी, एकदम रीजनेबल रेट्स हर चीजों के रखे और फार्मर्स को ज्यादा से ज्यादा प्रॉफिट करवाया, क्योंकि इनको पता था कि अगर फार्मर का प्रॉफिट होगा तो ही इनका प्रॉफिट होगा। तो इसी तरह से ये कंपनी रेगुलरली ग्रो करती जा रही है अभी। इसके साथ ही इन्होंने अपना फीडबैक प्रोसेस भी बहुत अच्छा रखा। जब इनकी कंपनी ग्रो होती गई और लोग इन्हें ज्वाइन किए तो इन्होंने फार्मर्स का रिड्रेसल मैकेनिज्म बहुत अच्छा रखा कि मतलब किसी भी फार्मर्स को अगर इनके किसी भी प्रोसेस से इशू है तो डायरेक्टली इनके टॉप मैनेजमेंट की टीम से वो फार्मर कनेक्ट हो सकता है, अपने प्रॉब्लम का सॉल्यूशन फाइंड आउट कर सकता है।
दोस्तों, इंडिया दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा एग्रीकल्चर ग्राउंड है, करीब 160 मिलियन हेक्टेयर लैंड के साथ। यहाँ पे करीब साढ़े चार सौ से ज़्यादा स्टार्टअप्स काम कर रहे हैं, जो कि करीब 15 करोड़ से ज़्यादा किसानों की मदद कर रहे हैं। दोस्तों, टेक्नोलॉजी ही एक सबसे बड़ा सॉल्यूशन है फार्मर्स को अपना प्रॉफिट ज़्यादा बढ़ाने के लिए, क्योंकि जितनी ज़्यादा टेक्नोलॉजी का यूज़ करेंगे फार्मर्स, उतना ज़्यादा अपना प्रोडक्शन बढ़ा सकेंगे और उतना ज़्यादा अपना प्रॉफिट अर्न कर सकेंगे। यही कॉन्सेप्ट ये स्टार्टअप भी यूज़ कर रहा है। अगर हम इनका फ्यूचर की बात करें तो ये 2022 के एंड तक करीब 25 लाख किसानों को अपने साथ जोड़ना चाहते हैं और आने वाले टाइम में ये उत्तर प्रदेश, राजस्थान, महाराष्ट्र इन एरियाज में भी और ज़्यादा अच्छे से एक्सपेंड करना चाहते हैं। तो दोस्तों, यही था Gramophone का बिजनेस मॉडल। आपको ये बिजनेस मॉडल पसंद आया तो आप वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। आप कमेंट में भी लिख के बताइए कि फार्मर्स को सबसे ज़्यादा नीड किस चीज़ की है, क्या ये स्टार्टअप्स टेक्नोलॉजिकली इतना ज़्यादा हेल्प कर पा रहे हैं फार्मर्स को। तो दोस्तों, वीडियो यहीं तक थी। आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिएगा।